नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raghav palm analyst पर। अगर आप भी अपने पाम का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मैंने अपनी सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ दिया है, आप उस पर संपर्क करके अपने पाम की वीडियो बनवा सकते हैं। दोस्तों, ये एक मेल राइट हैंड पाम है और इनके पाम का एनालिसिस करके हम पामिस्ट्री के बारे में कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हम पहले नज़र इनके पाम पर डालेंगे तो ये शुक्र पर्वत है। शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो ये शो करता है कि ऐसा व्यक्ति लग्जरी के पीछे आ, ऐसा व्यक्ति लग्जरी का काफ़ी शौकीन होता है। इसके साथ साथ ऐसे व्यक्ति लग्जरी के लिए मेहनत करते हैं और एक समय पर आकर लग्जरी को इंजॉय भी करते हैं। दोस्तों, अगर हम बात देखें चंद्र पर्वत, तो चंद्र पर्वत काफ़ी नॉर्मल है। तो जैसा चंद्र पर्वत होता है तो व्यक्ति को अपनी लाइफ में अपनी माता जी का ठीक ठाक सपोर्ट मिलता है। इसके साथ साथ व्यक्ति की निर्णय शक्ति भी अच्छी होती है, यानी सही समय पर सही निर्णय लेने में ऐसे व्यक्ति सक्षम होते हैं। अगर हम बात करें अंदरूनी मंगल की, तो अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है। जब ऐसा अंदरूनी मंगल होता है तो व्यक्ति को शारीरिक थकावट नहीं होती। इसके साथ साथ ऐसा व्यक्ति बिना खाए पिए भी दिन भर काम कर सकता है, इतनी एनर्जी व्यक्ति में होती है। और बाकी दोस्तों, इनके अंदरूनी मंगल पर एक मुझे मंगल रेखा दिख रही है, लेकिन दोस्तों ये बड़ी मंगल रेखा नहीं है, ये छोटी मंगल रेखा है और ये शो कर रही है कि ये एक्टिव होगी लगभग दोस्तों 40 की उम्र में। तो ये दिखाता है कि ऐसे व्यक्ति का भाग्योदय लगभग 40 के आसपास काफ़ी अच्छा होता है, यानी 40 से 50 की एज में ऐसा व्यक्ति काफ़ी अच्छे अमाउंट में पैसे कमाता है। अगर हम बात करें बाहरी मंगल की तरफ, तो बाहरी मंगल नॉर्मल है। जब ऐसा बाहरी मंगल होता है तो व्यक्ति की कम्युनिकेशन स्किल्स नॉर्मल होती हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, ऐसा व्यक्ति बुरे समय में भी अपने बुरे वक्त से नहीं डरता, अपने संघर्षों से लड़ता है और एक समय पर आकर जीत भी जाता है अपने बुरे समय से और अपने संघर्षों से। अगर हम बात करें इनके गुरु पर्वत की, तो दोस्तों फ़ोटो में साफ साफ दिख रहा है कि गुरु पर्वत यहाँ से उठा हुआ है और यहाँ से हल्का सा दबा हुआ है। जब ऐसा गुरु पर्वत होता है तो जैसा कि उन्होंने बताया कि इनके फैमिली के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है, तो थोड़ी बहुत अनबन देखने को मिलती है, लेकिन इतने टकराव भी नहीं होते परिवार में और अपने परिवार के रिश्ते इतने बुरे भी नहीं होते। लेकिन मैं इन्हें कुछ रेमेडीज़ दूंगा जिन्हें करेंगे तो इनको काफ़ी ज़्यादा आराम देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इसके साथ साथ अगर हम देखें इनका शनि पर्वत, तो शनि पर्वत काफ़ी बढ़िया है। इस पर दो तीन सीधी खड़ी लाइनें शो कर रही हैं कि बुढ़ापे में काफ़ी अच्छा पैसा कमाने वाले हैं। इसके साथ साथ फाइनेंशियली इन्हें कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी।
सूर्य पर्वत पर एक सुंदर सी सूर्य रेखा मुझे दिख रही है। जब ऐसी सुंदर रेखा होती है तो व्यक्ति को एक समय एक समय के संघर्ष के बाद समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान मिलता है। दोस्तों, जब सूर्य रेखा होती है तो व्यक्ति को संघर्ष तो बिल्कुल करना ही पड़ेगा, लेकिन एक समय के संघर्ष के बाद व्यक्ति में काफ़ी सुधार आता है। व्यक्ति जो एक्सपेक्ट करता है अपनी सोसाइटी से कि मुझे इतना मान सम्मान, इतनी इज्जत मिलनी चाहिए, ऐसे व्यक्ति को ये सारी चीज़ें मिलती हैं। बात करें बुध पर्वत की तो बुध पर्वत नॉर्मल है। जब ऐसा बुध पर्वत होता है तो व्यक्ति को अगर जॉब भी कर रहा होगा तो उसे बिजनेस की तरफ काफ़ी इंटरेस्ट होता है और ऐसे व्यक्ति बिजनेस माइंडेड भी पाए जाते हैं। इस पर एक दो तीन सीधी खड़ी लाइनें नहीं है, जब अगर सीधी खड़ी लाइन होती तो काफ़ी अच्छा होता। पिंकी फिंगर सूर्य की उंगली के फर्स्ट लाइन तक बिल्कुल नहीं पहुंच रही। जब ऐसा आ, आ, जब ऐसा कॉम्बिनेशन दोस्तों मेरे को दोबारा देखना पड़ेगा, शायद ये आ, नहीं पहुंच रही, हल्की सी रह रही है। जब ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है हाथ में तो व्यक्ति को मनी मैनेजमेंट नहीं आता, यानी पैसे को कब किस तरह का इन्वेस्ट करना है, संभाल कर रखना है, ये सारी चीज़ें। तो मैंने अभी से एडवाइस दूंगा कि अपना कमाया हुआ पैसा जब भी इनके हाथ में आया करे तो उसे खुद ना रखकर अपने किसी फैमिली मेम्बर में किसी को दिया करें, जिससे वो पैसा सेव होगा और अच्छी जगह इन्वेस्ट भी होगा। जब दोस्तों पहली उंगली छोटी होती है और सूर्य की उंगली बड़ी होती है, कुछ इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे, तो वैसे व्यक्ति में ईगो प्रॉब्लम भी काफ़ी ज़्यादा होती है और छोटी छोटी बातों का जल्दी बुरा मान जाते हैं। शनि की उंगली सबसे बड़ी और सीधी है तो व्यक्ति सच्चाई पसंद होता है, इंसान होता है और व्यक्ति को झूठ कभी पसंद नहीं आता। दोस्तों बात करें रेखाओं की तो आप देख सकते हैं कि हृदय रेखा काफ़ी बढ़िया है। जब ऐसी हृदय रेखा होती है तो व्यक्ति में शनि के और गुरु के दोनों के गुण मिलते हैं। व्यक्ति मनी माइंडेड होने के साथ साथ दयालु नेचर का भी होता है। दोस्तों ये इनकी विवाह रेखा है और ये थोड़ी आ, मुझे लेट लग रही है, तो अराउंड मेरे मान सकता हूँ कि इनको इनकी शादी भी लगभग सत्ताईस या अट्ठाईस के बाद आसपास हो जाएगी। दोस्तों माइंड लाइन काफ़ी बढ़िया है। जब ऐसी माइंड लाइन होती है तो कब व्यक्ति काफ़ी इंटेलिजेंट होता है, काफ़ी बुद्धिमान होता है और हर चीज़ में लॉजिक ढूंढने वाले व्यक्ति होते हैं। अगर हम बात करें कि जीवन रेखा की तो आप साफ साफ देख सकते हैं कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कट लग रहे हैं और जीवन रेखा नहीं निकली है, तो थोड़ा कन्फ्यूजन पैदा करेगा, थोड़ी प्रॉब्लम आएंगी इनको, लेकिन एक समय के बाद इनकी जीवन रेखा निकल रही है, काफ़ी अच्छी निकल रही है। दोस्तों ये एज होगी लगभग इनकी दोस्तों मेरे हिसाब से thirty one thirty two thirty one thirty two के बाद इनके जीवन में काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी आएगी।
इसके साथ साथ दोस्तों, और इनका अच्छा टाइम, बहुत ही अच्छा टाइम दोस्तों वो आएगा इनका फोर्टीज़ में, क्योंकि यहाँ से आप देख सकते हैं जीवन रेखा में काफ़ी ज़्यादा ऑफशूट जा रहे हैं। जब ऑफशूट होते हैं तो व्यक्ति को काफ़ी अच्छा टाइम जाता है। व्यक्ति का गोल्डन टाइम अगर आपको निकालना हो तो उसकी जीवन रेखा पर ऑफशूट देख लीजिए कि ऑफशूट कब है, तो आपको पता चल जाएगा व्यक्ति का अच्छा टाइम कब आएगा। इसके साथ साथ इनकी जीवन इनकी जीवन रेखा को मंगल रेखा का भी सपोर्ट मिल रहा है। तो दोस्तों फोर्टी तक आ, मैं कह सकता हूँ थर्टी तक कन्फ्यूजन है, थर्टी के बाद जिनकी सवर जाएगी, आ, इनको अपने जीवन का एम मिल जाएगा, स्टेबिलिटी मिल जाएगी। और दोस्तों फोर्टी के बाद तो काफ़ी अच्छा टाइम इनके जीवन में आने वाला है। बाकी इस मामले में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही, क्योंकि इन्होंने बताया कि इनके आ, इन्होंने इनको किसी पंडित जी ने बताया था कि इनके राहु केतु ज़्यादा ख़राब हैं। तो हाथ में देखकर मुझे ऐसा नहीं लगता कि राहु केतु से कोई भी प्रॉब्लम होगी इनको आगे फ्यूचर में, और इतनी भी कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। पाम काफ़ी बढ़िया है, फोर्टी के बाद काफ़ी अच्छा भाग्योदय मुझे दिख रहा है। तो दोस्तों मैंने इनके पाम का पूरा एनालिसिस कर दिया है। मैं आशा करता हूँ कि इनको इनके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारे आने वाली सारी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।